नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है indiandiscovery92 में। और भाई आज मैं आया हुआ हूँ हरियाणा के ज़िला झज्जर में और यहाँ पर एक बेहतरीन नुकरा घोड़ा आपको दिखाने वाले हैं। और मेरे को लगता है कि नुकरे मारवाड़ी घोड़ों की तो हरियाणा मैंने बहुत वीडियो बनाई है, पर नुकरे घोड़े की मैं वीडियो पहली बार बना रहा हूँ। और नुकरा घोड़ा भी देखो, जैसे लोग बैठे हुए हैं वैसे घोड़ा भी अपने पैडक से झांक रहा है कि भाई वीडियो में मेरे को भी ले लो, है ना। तो भाई साहब नमस्ते, कैसे हो?
नमस्कार प्रदीप भाई, बहुत बढ़िया भाई साहब, आप बताओ।
कैसे हो भाई साहब? कैसा है मौसम मौसम?
मौसम बढ़िया भाई साहब।
और हुक्का वुक्का में मज़ा आ रहा कि नहीं आ रहा पीने में?
हाँ मज़ा आ रहा भाई साहब।
ताऊ जी मज़ा आ रहा कि नहीं आ रहा?
मजा आ रहा भाई खूब।
खूब दबा के।
हाँ।
कितना कितना हुक्का पी लिए सुबह से?
पाँच।
पाँच पी लिए?
हाँ।
और रात तक और कितने हो जाएंगे?
भाई आठ नौ हो जाएंगे।
आठ नौ, बस फिर सो जाएंगे।
हाँ। हाँ फिर सो जाएंगे भाई।
<laughs> तो भाई साहब सबसे पहले मैं चाहूँगा एक बार अपना नाम बताएं, और अगर फार्म का नाम रख रखा है तो फार्म का नाम, वरना अपने गांव का क्या नाम है?
भाई मेरा नाम kuldeep है, गांव दुलेड़ा, जिला झज्जर, तहसील बहादुरगढ़।
kuldeep भाई। हम्म हम्म और झज्जर से कितना पड़ जाता है अपना ये?
झज्जर से दस किलोमीटर है भाई साहब।
झज्जर से दस किलोमीटर। और अपने पास से जो हाईवे जा रहा है, केएमपी जा रहा है ना सर?
हाँ भाई। के एन पी जा रहा भाई साहब, सात किलोमीटर।
केएमपी से कितना पड़ जाता है? सात किलोमीटर। अगर हम बात करें कितने घोड़े हैं प्रेजेंट टाइम में अपने पास में? घोड़ा घोड़ी,
भाई साहब एक घोड़ा है एक घोड़ी।
एक घोड़ा और एक घोड़ी।
हाँ भाई साहब।
कितने टाइम से रखते हुए आ रहे हो घोड़ा घोड़ी?
भाई साहब पहले पापा जी रखते थे, उससे पहले दादाजी रखते थे, मतलब पीढ़ी दर पीढ़ी चल रहा है।
हम्म यानी आप कौन सी पीढ़ी हो, तीसरी के चौथी?
तीसरी पीढ़ी भाई साहब।
तीसरी पीढ़ी है।
हाँ भाई साहब।
तो भाई साहब हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि भाई आपके पास में देखो एक हीरा घोड़ा आ गया है ना, जो मेरे को लगता है कि बहुत बेहतरीन घोड़ा है, क्योंकि इसका बाप भी बहुत बेहतरीन है।
हाँ भाई साहब। हाँ भाई साहब।
तो भाई साहब अगर हम बात करें, हमारे सामने अभी जो बच्चा खड़ा हुआ है, अभी तो घोड़ा बनने जा रहा है, तो क्या नाम है बच्चे का?
बिल्कुल भाई साहब। हाँ भाई साहब। इसका हरियाणा हरियाणारत्न है भाई साहब।
हरियाणारत्न।
हाँ भाई साहब।
और अगर बात करें इसके बाप की, तो बाप कौन है भाई साहब?
बाप इसका बेताब है भाई साहब।
बेताब है,
हाँ जो बहुत अच्छा घोड़ा सलमान खान के पास सेल होगा।
जो अभी सलमान खान के पास में है।
हाँ पहले जसपाल अंकल जी के पास था।
हम्म हम्म। और बात करें भाई साहब माँ की, माँ कौन है?
माँ इसकी साली वाले घोड़े की डायरेक्ट नीली घोड़ी, और अपने भाई है बड़े भाई पप्पू महला जी कुरुक्षेत्र से, उनके पास है।
हम्म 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 बिल्कुल।
और इसकी माँ और पदम घोड़ा है जो अंकल जसपाल के पास, दोनों सगी बहनें हैं।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा, दोनों सगी बहनें हैं।
हाँ भाई साहब।
तो माँ है कि नहीं है अभी?
है भाई साहब।
है माँ।
हाँ।
कौन सी, पप्पू भाई के भाई पास में?
पप्पू भाई के पास अभी भी ज्वालामुखी से रिजल्ट दिया, बहुत बढ़िया।
कितने साल की होगी माँ?
माँ होगी भाई साहब कम से कम छः सात साल की।
छः सात साल की।
हाँ भाई साहब।
तो भाई साहब बात करें घोड़े के हाइट की, हाइट में कितना है?
भाई साहब ये पैंसठ प्लस है।
पैंसठ प्लस।
हाँ भाई साहब।
कौन सी है पैंसठ प्लस? कौन सी है, फीतेवाड़ी के वैसी वाड़ी?
क्या भाई साहब?
फीतेवाड़ी है पैंसठ प्लस क्या बेस्ट सच्चाई वाड़ी है?
सच्चाई वाली है भाई साहब, सच्चाई वाली भाई साहब।
पूछना पड़े ना आजकल यार, दो तरीके की हाइट होती है, एक झूठी वाड़ी और एक सच्ची वाड़ी।
ना ना भाई साहब, सच्चाई वाली है ना, सच्चाई वाली भाई साहब।
तो भाई साहब अगर बात करें कितनी उम्र में लेके आ गए थे और कहाँ से लेके आए थे ये बच्चा?
यो चौदह पंद्रह महीने का था जब लिया था भाई साहब। यो जसपाल अंकल जी के पास ही था।
हम्म अच्छा, उन्हीं के पास से लेके आए।
हाँ, ब्रीड पप्पू महला के पास हुआ है, फिर वो जसपाल अंकल के पास चला गया था, उधर से हमने ले लिया था चौदह महीने या पंद्रह महीने का।
हम्म चौदह महीने का। और अभी क्या उम्र हो गई है इसकी?
हाँ भाई साहब। अभी होगी भाई साहब अट्ठाईस महीने होगी पूरी कल।
अट्ठाईस महीने।
हाँ भाई साहब।
तो किसने बताया घोड़ा कि भाई घोड़ा खड़ा है और आप वहाँ से फिर लेके आए?
ऐसे ही देखते जा रहे थे भाई साहब पंजाब में।
हम्म अच्छा, घोड़े देखने गए होंगे।
हाँ, घोड़े देखने गए थे, वैसे ही फिर अंकल जी के पास चले गए, उधर देखा था, फिर ये पसंद आ गया भाई साहब।
हम्म तो ऐसा क्या कर रहा था उस दिन ये जो आपको पसंद आ गया?
भाई इसके कट पॉइंट पसंद आ गए भाई साहब, गर्दन बहुत लंबी थी, सुंदर था, कान कून फेस था बहुत अच्छा, इसलिए पसंद आ गया भाई साहब देखते ही।
हम्म तो फिर उसी दिन डील करी क्या फिर आने के बाद घर आए फिर दोबारा गए?
नहीं, उधर ही रुक गए रात को, लेट गए थे आठ बजे, फिर उधर रुक गए, फिर अंकल जी बाहर गए हुए थे, सुबह आए, जब सुबह डील पक्की होगी फिर भाई साहब।
अच्छा, हाँ हाँ। अच्छा, ए, एक बार में ही होगी क्या?
हाँ, एक बार में ही होगी भाई साहब,
यानी कि ज़्यादा टाइम नहीं लगा, झटके में काम हो गया।
ना टाइम नहीं लगा भाई साहब। हाँ भाई साहब,
फिर कितने दिन बाद ले आए थे वहाँ से?
उसी दिन लिया आया, अगले दिन सुबह उठते ही बारह बजे।
तो मेरे लगा आपको एकदम जोश चढ़ गया होगा घोड़ा बच्चा देख के फिर तो है।
हाँ भाई साहब।
और आज लेके आए और इस बच्चे को आपने पाला, तो क्या लगता है कि उस दिन जो घोड़ा लाने की गलती करी वो सक्सेसफुल रही कि नहीं रही?
हाँ भाई साहब, सक्सेसफुल तो है भाई साहब, मेहनत कर रहे हैं जबकि।
मेहनत कर रहे हैं दवा के,
हाँ भाई साहब, दबा के मेहनत कर रहे हैं और रिजल्ट आपके सामने है।
बिल्कुल। बाकी मेरे को लगता है मेहनत कर भी रहे हो और घोड़ा भी मेरे को लगता है बहुत बेहतरीन तैयार हो रहा है।
बिल्कुल भाई साहब।
और मेरे को लगता है कि हरियाणा रतन आपने नाम रखा है जैसा, तो देखो भाई होंगे घोड़े तो मेरे को नहीं पता, पर हरियाणा में नुकरे घोड़ों में देखो तो मेरे को तो अभी तक ऐसा लगता है कि भाई इससे बेहतरीन घोड़ा नहीं है।
हाँ भाई साहब, नहीं है भाई साहब हरियाणा में तो।
अब होगा तो भाई, अब किसी ने अगर कोने में अगर मान के चलो पेड़ के नीचे बांध रखा तो मेरे को कैसे पता चले यार।
हाँ सही बात, हमने तो देखा नहीं भाई साहब।
सोशल मीडिया पे जो आता है वही हीरो है, घर में तो कितने भी बांध के रखो क्या पता चले किसी को।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक बात है।
तो भाई साहब अभी कवरिंग चालू करी कि नहीं करी है?
अब चालू कर दें भाई साहब, अपने अपनी घोड़ी इस पे ही छोड़ा है एक दो बार बस अभी।
कितनी फीस रखी है भाई साहब?
फीस इसकी इक्कीस हज़ार जायज़ फीस रखी है भाई साहब, बिल्कुल।
इक्कीस हज़ार। चलो बिल्कुल भाई साहब, इक्कीस हज़ार तो मेरे को लगा आज के टाइम में कुछ नहीं है। जिस तरीके से घोड़ों की फीस बढ़ रही है तो मेरे को लगा इक्कीस हज़ार तो पच्चीस परसेंट
हाँ भाई साहब, बाकी कोई गरीब आओगा, किसान आओगा, उसमें मान तान कर दें, बाकी कोई दिक्कत नहीं, ऊपर नीचे हो जाए भाई साहब।
वो ऊपर नीचे हो जाएगा। बिल्कुल। बाकी ये है कि भाई साहब आपने बढ़िया घोड़ा तैयार करा, पर इससे पहले भी कोई घोड़ा तैयार करा क्या कभी?
हाँ भाई साहब। नहीं, पहले पापा जी घोड़ी रखते थे भाई साहब, बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटी की शो में लगाने वाली।
हाँ हाँ। अच्छा,
हरियाणा में नाम लेते रहे भाई साहब, ये सरकारी शो होते हैं जो।
तो ये इस घोड़े को भी लगाया कहीं शो में?
हाँ लगाया भाई साहब, अभी ये दादरी हुआ था सरकारी शो, इसमें पहला नंबर था दंत में भाई साहब।
कौन से में? पहला नंबर।
हाँ, फरीदकोट था उधर, आठवां नंबर था भाई साहब।
बस ये है कि घोड़ा यानी कि जैसे नुकरे रहते बहुत ज़्यादा गर्म रहते हैं ना, पर घोड़ा यानी कि इतना गर्म भी नहीं है जितना है, पर ये कि जो एटीट्यूड है वो फुल है।
हाँ भाई साहब। नहीं, यहाँ शांत है, अगर बाहर लेके जाएंगे थोड़ा अग्रेसिव हो जाता है।
तो घर में
दिखाने की जगह पे दिखाता है।
तो यार घर में तो सब आराम से रहते हैं ना, शेर तो सब बाहर ही जाके होते हैं।
<laughs> हाँ भाई साहब, घर पे शांत है बिल्कुल।
<laughs> घर के आदमियों को शेर बन के क्या करेगा, बाहर वाले आदमियों को पता लगना चाहिए कि भैया शेर आया, शेर आया।
हाँ भाई साहब, हाँ बाहर ऐसे ही रहता है।
चलो बहुत बढ़िया है भाई साहब।
हाँ भाई साहब।
और पहलवान जी कैसे हो?
बढ़िया भाई साहब, प्रदीप आप सुनाओ।
पहलवान जी तो चेंज हो गए पहले से कहते ही है, अभी तो दर्शन वर्शन भी नहीं देते मंडी में कहीं पे भी।
क्या करें भाई, आएंगे भाई साहब, अभी घोड़ा लेके आएंगे।
तो क्या चल रहा है पहलवान जी, कितने हैं अपने पास घोड़ा घोड़ी?
भाई अपने पास घोड़ी है एक भाई साहब, एक ही घोड़ी है।
एक ही है? पहले वो घोड़ा था अपने पास राम, वो
हाँ वो भाई को गिफ्ट कर दिया था, क्या सेल हो गया था वो।
तभी क्या मेरे को लगे पहलवानी में दोबारा से ध्यान देने लग गए क्या?
हाँ थोड़ा पहलवानी में है, थोड़ा ध्यान तो।
ध्यान दे रहे हो।
हाँ जी।
बाकी भाई साहब एक मैं ये पूछना चाहूँगा, घोड़े को डाइट क्या दे रहे हो?
अब डाइट में छोले है।
हाँ, सुबह से शाम तक का पूरा शेड्यूल।
हाँ सुबह छोले है, जवी है, जौ है और चोकर।
हम्म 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 तो कैसे देते हो अब इनको?
उसको छोले को शाम को भिगो देते हैं, वे सुबह उसमें चोकर डाल के, जौ डाल के पीसे हुए वो सुबह देते हैं।
हाँ हाँ। हम्म हम्म बिल्कुल।
फिर सुबह भे देते हैं, वो शाम को देते हैं, ऐसे ही।
अच्छा, जो यानी कि जो रात को दिए वो सुबह, और जो सुबह करे वो रात को दे देते हो।
हाँ हाँ भाई साहब।
बिल्कुल। बाकी अगर बात करें भाई साहब, जैसे जब बच्चा लाए होंगे तब क्या पोजीशन में था बच्चा, यानी कि
हाँ भाई साहब, जब तो अच्छी पोजीशन था भाई साहब, अब और ज़्यादा होगी, मेहनत करे थे।
कैसा था? यानी कि जब से और आपके यानी कि चौदह महीने के अंदर कितनी हाइट ग्रोथ कर गया लगभग?
उस टाइम पर थी भाई साहब इसकी हाइट इकसठ प्लस होगी।
इकसठ प्लस, यानी उस टाइम पे भी हाइट अच्छी थी है, और अभी तो पैंसठ प्लस हो गई है।
जी भाई साहब। हाँ अच्छी थी भाई साहब। हाँ भाई साहब,
तो भाई साहब आने वाले जो शो होंगे उसमें लोगों को हरियाणारत्न देखने के लिए मिलेगा कि नहीं मिलेगा?
बिल्कुल मिलेगा भाई साहब।
मिलेगा।
हाँ जी भाई साहब।
तो क्या घोड़ा रखने के बाद में भाई साहब आपने आज से पहले घोड़िया ही घोड़िया रखी है, अब एक अच्छा आपके पास में घोड़ा तैयार होने वाला है, तो थोड़ा सा गर्व महसूस होता है कि नहीं होता है?
जी भाई साहब। हाँ भाई साहब, होता है भाई साहब, होता है।
है? तो मेरे लगे आप तो सारे दिन घोड़ों में ही रहते होगे।
हाँ पूरा दिन ही नहीं में रहते हैं भाई साहब।
तो ये जैसे ये चार आदमी बैठ के हुक्का पीते तो इसका मतलब क्या रहता है?
यो तो भाई साहब टाइम पास के लिए है।
टाइम पास के लिए, यानी टाइम पास हो जाता है।
हाँ भाई साहब। हाँ चार भाई बैठे रहो, हुक्का पीते रहो, बात करे थे।
मेरे लगे हरियाणा का पता ही जब लगता है जब हुक्का बीच में हो, हुक्का नहीं हो तो पता भी नहीं चलेगा हरियाणा में हम।
हाँ भाई साहब। हाँ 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 भाई साहब।
और मेरे लगे हुक्के के बहाने चार आदमी बैठ भी जाते होंगे, बातचीत करते हुए टाइम कट जाता होगा।
हाँ चार पांच भाई बैठे रहे, हाँ टाइम पास हो जाए भाई साहब।
तो पहलवान जी एक चीज़ ये बताओ कि हरियाणा मेरे को लगे पहले से घोड़ों में खूब विकास कर रहा है, पर हरियाणा में जब भी घोड़े कम क्यों हैं, क्या कारण है इसका?
हम्म। नहीं पहले तो भाई साहब बिल्कुल ही कम थे, अब तो बहुत ज़्यादा हो गए घोड़े, लेकिन बच्चे ज़्यादा अभी वो दो साल में तो बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे।
हम्म हम्म। अगले दो साल में
हाँ बहुत बच्चे हो जाएंगे, घोड़े अच्छे हो जाएंगे वैसे।
मेरे को लगता है पहले से तो बहुत सारे लोग घोड़ा घोड़ी रखने लग गए जब भी।
बहुत ज़्यादा रखते हैं भाई अब।
जब अगर हम जैसे बात करें अभी घोड़े के, तो पहला रिजल्ट अपने घर पे ही आएगा, है ना?
हाँ भाई साहब। हाँ जी।
बाकी घोड़ा मेरे को लगता है कि बिल्कुल स्पोर्टलेस है,
सपोर्टलेस है भाई साहब, बिल्कुल गुलाबी है।
भाई साहब
और मेरे को लगा जब पसीने में आ जाए तो पूरा गुलाबी दिखता है,
हाँ लक्स की टिकिया जैसा हो जाए बिल्कुल भाई साहब।
लक्ष्य की टिकिया जैसा है।
हाँ भाई साहब।
बिल्कुल बिल्कुल। नहीं बाकी घोड़ा बहुत अच्छा है और जैसा एटीट्यूड होना चाहिए घोड़े के अंदर वैसा ही है, है ना?
हाँ भाई साहब। हाँ भाई साहब।
तो पहलवान जी आप क्या बोलना चाहोगे घोड़े के बारे में ज़रा? आप मेरे को लगे हरियाणा के एक्सपीरियंस पर्सन आदमी है तो थोड़ा
चलो भाई अब तो सभी ने ज्ञान है हमारे को तो, हमारे चाचा जी पर बैठे हमारे से तो बहुत ज़्यादा ज्ञान है।
ना ना ऐसा कुछ नहीं है। अब मान के चलो कोई मैं दो साल हुए हैं और आपको दस साल हो गए, तो आपका ज्ञान और मेरे ज्ञान में तो आठ साल का डिफरेंस रहेगा ही
भाई बहुत ही ज़्यादा अच्छा घोड़ा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है बच्चा नुकरा।
है। और क्या अच्छा लगता है पहलवान जी आपको इसमें, यानी कि जो ऐसे बोले ना इसमें स्पेशल क्या है घोड़े में?
भाई इसकी जो गर्दन है ना, जिसको नेक बोल लो, हरियाणी भाषा में तो गर्दन बोल रहे हैं भाई, ये सबसे ज़्यादा बेस्ट है, बहुत लंबी है ज़्यादा और मणिया पतला है।
हम्म हम्म गर्दन। हम्म तो पहलवान जी अभी तो ये मिल्क तीत में ही है, क्या लगता है हाइट में कितना चला जाएगा?
हाँ जी हाँ जी।
क्योंकि मेरे को लगता है कि हाइट का भी आज मार्केट में पूरा बोलबाला है।
ये भाई साहब भाई हमारे मेरे उससे तो कभी जवानी में आएगा तो सिक्सटी सेवन से ऊपर ही जाएगा, नीचे नहीं रहेगा, बस ऊपर ही रहेगा, हाँ नीचे नहीं रहेगा।
सिक्सटी सेवन से नीचे ऊपर ही रहेगा, नीचे नहीं जाएगा। और मेरे लगे बेताब के घोड़े हाइट में अड़सठ तो चले ही जाते हैं ना।
अब भाई खुद भी एक अच्छा घोड़ा था।
हाँ बस ये है कि भाई अपने से अच्छे रिजल्ट बेताब देके गया लोगों को।
बस बस बच्चे अच्छे दो भाई, अच्छे भाइयों की घोड़ी करो सो, हरियाणा में सुधार हो, बच्चे अच्छे घोड़े आने लगे हैं तो विकास ही होगा भाई हरियाणा में भी।
हम्म हम्म और ये है कि वीडियो जाने के बाद से भाई घोड़ा कवरिंग के लिए स्टार्ट रहेगा, है ना?
हाँ ये पता लग जाएगा भाई साहब पर्दे पर, तो बड़ी मेहरबानी आपकी जो पहुँचे हो,
तो और कोई आदमी अगर भाई अपनी घोड़ी मैट कराना चाहे नुकरी, तो मेरे को लगता है कि अब उसको पंजाब जाने की ज़रूरत नहीं है ना।
अब जरूरत नहीं भाई साहब।
अब हरियाणा में ही आपके भाई घोड़ा तैयार कर लिया भाई ने,
अब पंजाब पंजाब में भाई साहब जाएंगे बीस पच्चीस हज़ार रुपये गाड़िया किराया हो जाता है, फीस हो जाता है,
जितना भाड़ा देंगे उतने में तो यहाँ घोड़ी कवर करा के घर ले जाएगा।
और हमारे को तो लगता है शायद पंजाब से ही दो चार घोड़ियाँ यहाँ क्रॉस होने आएंगी कि घोड़ा ही ज़्यादा बेटर है भाई।
बिल्कुल आएगी भाई साहब। अगर मान के चलो जहाँ लोगों घोड़े वालों को लग जाए घोड़ा अच्छा है, तो मेरे को लगे चांद पे भी घोड़ी लेके जा सकते हैं घोड़े
हाँ
सही
वाले।
बिल्कुल भाई, जो अच्छी है अच्छी चीज़ तो जहाँ मर्जी हो, लोग गुजरात तक भी जाते हैं।
बात है भाई।
बिल्कुल। बाकी भाई साहब आने वाले टाइम में क्या इरादा बनाया और घोड़े को लेके मेले वेले में लेके जाओगे?
हाँ बिल्कुल भाई साहब, मेले में लेके जाएंगे।
तो कौन से मेले में सोचा है? जैसे अभी मेले का दौर चालू होने ही वाला है बस एक डेढ़ महीने बाद।
अब आगे शुरू हो जाए, हम उस मुक्तसर है।
अच्छा मुक्तसर में, हनुमानगढ़।
हाँ हनुमानगढ़ है।
क्योंकि मेरे को लगता है कि देखो यार घोड़ा इतना अच्छा आपने तैयार तो कर लिया, अब इसको प्रमोट करने के लिए मंडी में लेके भी आपको ही घूमना पड़ेगा, क्योंकि जब मंडियों में जाएगा लोग देखेंगे तभी पता चलेगा।
हाँ जी भाई साहब। बिल्कुल जाना पड़ा भाई साहब।
अब घर पे तो यार कितने लोग देखने आ सकते हैं।
नहीं उधर मंडियों में ले जाकर दिखाएंगे भाई साहब।
बिल्कुल, बस ये कि अब आपको घोड़ा आपने अच्छा तैयार कर दिया आपकी मेहनत से, अब इसके प्रमोशन पर ध्यान देने का।
हाँ भाई साहब।
तो भाई कोई भी आदमी अगर घोड़ी मैट कराना चाहे, टाइटल में नीचे नंबर चल रहा होगा, तो आप सभी लोग भाई लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके, thank you भाई साहब।